Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 7 का मैथ है, तो आज से मैं Class 7 का मैथ स्टार्ट कर रहा हूँ। एक्सरसाइज 1.1 चैप्टर 1 है, NCERT का ये मैथ है। चैप्टर 1 में दिया हुआ है Integers। तो Integers आप 6 क्लास में पहले भी पढ़ चुके हैं, इसीलिए इसके बारे में आप बहुत कुछ जानते होंगे। तो बेसिकली मैं बतला दूं कि Integers जो होता है वो पॉजिटिव नंबर के साथ, यहाँ जैसे नंबर लाइन ये दिया हुआ है तो यहाँ जीरो हो गया, ये जीरो, और यहाँ से इधर पॉजिटिव नंबर चलता है और जीरो से इधर जो होता है लेफ्ट साइड में नेगेटिव नंबर चलता है। तो पूरा चैप्टर जो होता है बेसिकली इसी पॉइंट पे चलता है, पॉजिटिव और नेगेटिव। बस इस चैप्टर में आपको यही चीज़ बेहतर ढंग से सीख लेना है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कि इस चैप्टर को सीखने में बच्चों को काफ़ी समय लग जाता है, इसीलिए ये 6 क्लास में भी दिया हुआ है, 7 क्लास में भी दिया हुआ है स्पेशली, और बाकी अदर जो मैथमेटिक्स होता है उसमें आपको बनाने के लिए आएगा ही आएगा। ये समझ लीजिए कि इसमें प्लस और माइनस, तो माइनस प्लस तो हर जगह आपको मिलता है। तो आइए अब हम लोग इसको Solve करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, following number line shows the temperature in degree Celsius. Degree Celsius का सिंबल ये है। At different places on a particular day, एक खास दिन में अलग-अलग जगहों का क्या टेम्परेचर है इसको डिग्री सेल्सियस के द्वारा इस नंबर लाइन के माध्यम से दिखाया गया है। और जिस प्रकार से यहाँ पे दिखाया गया है इस नंबर लाइन पे इन प्लेस को, तो उसी से संबंधित यहाँ पे उस कुछ क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, तो उसका आंसर देना है। जैसे कि यहाँ पे कौन-कौन सा जगह दिखाया गया है, लाहौल स्पीति हो गया, श्रीनगर, शिमला, ऊटी और बेंगलुरु। तो यहाँ पे जीरो से इधर पॉजिटिव नंबर हो गया और इधर नेगेटिव हो गया, तो लाहौल स्पीति कहाँ पे आ गया, माइनस एट डिग्री पे, और ये है माइनस टू डिग्री पे, और ये प्लस यहाँ पे आ गया, प्लस फाइव डिग्री हो गया, फाइव डिग्री इसको बोल सकते हैं। ऊटी फोर्टीन डिग्री हो गया और ये ट्वेंटी टू डिग्री हो गया, इधर प्लस में चल रहा है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होगा। कई बार मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि अगर आपको मैथ स्ट्रॉन्ग करना है तो फिर आप इंग्लिश स्ट्रॉन्ग रखिए, क्योंकि यहाँ पे जो इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा हुआ है आपको अगर ये लाइंस, ये बातें समझ में नहीं आ रहा है तो फिर आप समझ नहीं सकते, फिर बना भी नहीं सकते। इसीलिए इसको अपने इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग रखिए। Observe this number line and write the temperature of the places marked on it. कि इस नंबर लाइन को स्टडी कीजिए, इसको देखिए और इस पे जो प्लेसेस लिखा हुआ है उसका टेम्परेचर बतलाइए। तो यहाँ पे हम लोग पेपर ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ लेते हैं और 1 का ए हो गया।
इसमें जितने भी प्लेस दिए हुए हैं उसका टेम्परेचर्स दिखाना है। सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है लाहौल स्पीति, इसका टेम्परेचर हो गया माइनस एट डिग्री सेल्सियस। उसके बाद दिया हुआ है श्रीनगर, इसका टेम्परेचर दिया हुआ है माइनस टू डिग्री सेल्सियस। उसके बाद शिमला, यहाँ पे इसका हो गया फाइव डिग्री सेल्सियस, इसमें माइनस नहीं है। उसके बाद ऊटी, ऊटी हो गया fourteen degree Celsius, fourteen degree Celsius. उसके बाद लास्ट में हो गया बेंगलुरु और इसका टेम्परेचर हो गया ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस। इस तरह से ए नंबर का ये आंसर हो गया। बी नंबर, बी नंबर लेते हैं, इसको पढ़ते हैं। What is the temperature difference between the hottest and the coldest places among the above. तो यहाँ पे जो सबसे हॉट प्लेस है बेंगलुरु और लाहौल स्पीति, तो इसके और इसके बीच में कितना टेम्परेचर का गैप है, डिफरेंस है, उसको दिखाने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है हॉटेस्ट टेम्परेचर प्लेस, जो सबसे गर्म प्लेस है उसका टेम्परेचर लिया है 22 डिग्री, सबसे ज़्यादा गर्म बेंगलुरु है तो यहाँ पे 22 डिग्री पहले यहाँ पे दिखाया गया है, तो ये इसको ले लिए हैं। उसके बाद कोल्डेस्ट प्लेस जो सबसे ठंडा है वो माइनस एट डिग्री सेल्सियस जो लाहौल स्पीति है। इन दोनों के बीच डिफरेंस दिखाने के लिए कह रहा है कि इसके और इसके बीच में कितना गैप है। तो यहाँ पे दिखाते हैं difference, difference equal to 22 degree, 22 यहाँ पे डिग्री नहीं लिखते हैं, लास्ट में फिर लिखेंगे, इसको पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। ये 22 माइनस उसके बाद फिर माइनस एट, ये हो गया। तो यहाँ पे 22 माइनस, ये माइनस माइनस, ये ब्रैकेट जब खुलेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ब्रैकेट का मतलब होता है इनटू मल्टीप्लाई, तो ये ब्रैकेट जैसे ही हटता है तो इन दोनों में, इन दोनों साइन में मल्टीप्लाई हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस होता है। तो ये हो गया 22 प्लस एट इक्वल टू कितना हो गया थर्टी, थर्टी डिग्री सेल्सियस। इतना डिफरेंस है यहाँ से, यहाँ से लेके 22 से लेके 8 तक। अगर इस तरह से नंबर लाइन पे अगर काउंट करके भी चलते हैं तो 30 यहाँ पे आएगा, तो ये आंसर हो जाएगा इसका। ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद सी नंबर लेते हैं, यहाँ पे सी नंबर, और सी नंबर का क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं क्या कह रहा है। What is the temperature difference between Lahaul Spiti and Srinagar. Lahaul Spiti और श्रीनगर का टेम्परेचर डिफरेंस कितना है, इस तरह का डिफरेंस जो दिखाया गया है तो इसमें भी उसी तरह का दिखाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले ले लेते हैं जो बड़ा नंबर रहेगा, जो ज़्यादा टेम्परेचर बड़ा रहेगा उसको हम पहले रखेंगे। तो श्रीनगर जो है वो ज़्यादा है तो यहाँ पे रख लेते हैं श्रीनगर। तो यहाँ पे दोनों का टेम्परेचर पहले ले लेते हैं। The temperature of Srinagar, Srinagar का temperature minus two degree Celsius हो गया, और temperature, the temperature of Lahaul Spiti, और लाहौल स्पीति का टेम्परेचर हो गया माइनस एट डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पे डिफरेंस दिखाना है, इसमें भी ये difference equal to minus two, difference मतलब होता है माइनस दिखाना, माइनस करना, माइनस टू यहाँ पे डिग्री नहीं लगाएंगे, यहाँ पे फिर माइनस देंगे, वो माइनस जो कहा जा रहा है, और ये इसके साथ माइनस ऑलरेडी है तो इसको ब्रैकेट में रख लेते हैं, यहाँ पे एट, तो ये क्या हो जाएगा, ये तो इसके आगे कुछ भी नहीं है इसीलिए ये माइनस टू रहेगा, किसी के साथ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, तो माइनस टू हो गया। और इसका ब्रैकेट जब हटेगा तो ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस, तो यहाँ पे एट हो गया, तो एट में से माइनस टू हो जाएगा, टू माइनस है तो माइनस टू हो जाएगा, और यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, सिक्स डिग्री सेल्सियस, ये इसका आंसर हो जाएगा। आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि ये नंबर लाइन है, तो यहाँ पे क्या पूछ रहा था, श्रीनगर से लाहौल स्पीति तक का डिफरेंस कितना है, तो यहाँ से काउंट कर सकते हैं, ये श्रीनगर है, यहाँ से काउंट कीजिए one two three four five six, इस तरह से भी आ जाएगा, पता चल जाएगा आपको। और यहाँ पे बना के भी आप इस तरह से दिखा सकते हैं कि ये सिक्स डिग्री सेल्सियस इसका आंसर आ रहा है। उसके बाद question number D, question number D को सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं। Can we say temperature of Srinagar and Shimla taken together is less than the temperature at Shimla. क्या हम लोग ऐसा कह सकते हैं, टेम्परेचर श्रीनगर और शिमला का टेम्परेचर एक साथ ले लेते हैं, मतलब उन दोनों को ऐड कर देते हैं, तो क्या वो जो टेम्परेचर आएगा वो शिमला से कम है? तो इसको बना के देखना होगा कम है या नहीं है। Is it also less than the temperature at Srinagar, और श्रीनगर में जो टेम्परेचर है उससे भी ये कम है, तो करके देखना पड़ेगा। यहाँ डी नंबर ले लेते हैं, temperature of Srinagar and temperature of Shimla. The temperature of Srinagar and Shimla, इन दोनों को एक साथ ले लेते हैं। तो श्रीनगर का टेम्परेचर हो गया minus two degree, minus two degree अभी नहीं लिखते हैं, और शिमला का हो गया प्लस फाइव डिग्री, तो प्लस और प्लस रखेंगे तो प्लस ही होगा, इसीलिए प्लस एक ही प्लस रखते हैं फाइव डिग्री। तो इसको कैलकुलेट करेंगे, फाइव में से टू चला गया तो कितना आ गया, थ्री डिग्री सेल्सियस, ये टेम्परेचर आया। और यहाँ पे बोल रहा है कि यह टेम्परेचर जो है वो शिमला से कम है, तो यहाँ पे शिमला का टेम्परेचर क्या है, temperature, the temperature of Shimla, तो शिमला का टेम्परेचर फाइव डिग्री सेल्सियस है और यहाँ पे थ्री डिग्री आया हुआ है, तो ये कम है। तो यहाँ पे हम दिखा देते हैं three degree Celsius less than five degree Celsius, तो यहाँ पे हो जाएगा यस।
The temperature of both places, दोनों जगहों का टेम्परेचर मिलाने के बाद वो शिमला से कम है। Places are less than Shimla, Shimla से कम है। अब क्या कह रहा है, is it also less than the temperature at Srinagar, क्या यह टेम्परेचर श्रीनगर से भी कम है? तो श्रीनगर का टेम्परेचर क्या है, श्रीनगर का टेम्परेचर यहाँ पे पहले लिखते हैं। The temperature of Srinagar, Srinagar का टेम्परेचर माइनस टू डिग्री है, तो जो टेम्परेचर आया है थ्री डिग्री, तो वो इससे कम नहीं है। इसका मतलब है कि माइनस टू डिग्री यहाँ पे दिखाते हैं Celsius is less than, is less than three degree Celsius, three degree Celsius से कम है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं no, the temperature of both places are not less than Srinagar, दोनों का टेम्परेचर मिलाने के बाद श्रीनगर के टेम्परेचर से कम नहीं है, ज़्यादा है। इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। ये हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कह रहा है, in a quiz positive marks are given for correct answer and negative marks are given for incorrect answer. एक क्विज हो रहा है जहाँ पे सही आंसर देने के लिए उसको पॉजिटिव नंबर्स मिलता है और गलत आंसर देने के लिए उसको नेगेटिव नंबर मिलता है। If Jacks scores in five successive rounds where, अगर जैक को उसके जो राउंड चला हुआ है उस पर इस तरह का नंबर प्राप्त है फाइव राउंड में twenty five minus five minus ten fifteen and ten, इस तरह का नंबर दिया हुआ है। फाइव राउंड है तो पाँच ठो दिया हुआ है, one two three four five. और what was his total at the end, तो अंत में उसका नंबर ऐड करके माइनस करके कितना नंबर होगा। तो यहाँ फाइनली इसका नंबर मांग रहा है, तो इसको जिस तरह से मिला हुआ है उस तरह से प्लस माइनस कर देंगे तो उसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू ले लेते हैं और लेते हैं Jack's got, Jack's got scores कितना कितना हो गया, twenty five minus five minus ten fifteen and ten and ten, ये हो गया। अब ये जिस तरह से लिखा हुआ है फाइनल स्कोर, ये जिस तरह से लिखा हुआ है उसी तरह से आप सेट कर दें, आंसर आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव, ये प्लस में है तो प्लस दिए, जो माइनस में है उसको माइनस कर दिए, इस तरह से ये माइनस है ये प्लस है तो इसको प्लस कर दिए, और ये भी प्लस है तो इसको प्लस कर दिए, हो गया। उसके बाद जितने भी प्लस वाला नंबर है उसको एक साथ जोड़ेंगे, ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन और टेन, तो ट्वेंटी फाइव यहाँ हो गया और फिफ्टीन और टेन ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव फिफ्टी हो गया। तो यहाँ पे फिफ्टी लिख लेते हैं और जो माइनस वाला नंबर है उसको एक साथ जोड़ेंगे, ये हो गया टेन और फाइव फिफ्टीन हो गया, तो इसको माइनस में ही रखेंगे फिफ्टीन।
तो फिफ्टी में से फिफ्टीन चला गया तो बच कितना गया, thirty five. Thirty five score, उसका नंबर जो है इतना मिलेगा थर्टी फाइव। तो ये आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है at Srinagar temperature was minus five degree Celsius on Monday. सोमवार को श्रीनगर का temperature minus five degree Celsius था। And then it dropped by two degree Celsius on Tuesday, और मंगलवार को दो डिग्री सेल्सियस और नीचे गिर गया, नीचे चला गया। What was the temperature of Srinagar on Tuesday, तो ट्यूसडे को श्रीनगर का टेम्परेचर क्या था। उसके बाद आगे दिया हुआ है ऑन वेडनेसडे, बुधवार की बात कर रहा है, it rose by four degree Celsius, बुधवार को चार डिग्री सेल्सियस बढ़ गया। What was the temperature on this day, तो फिर इस दिन का टेम्परेचर क्या है। तो यहाँ पे प्लस माइनस के हिसाब से बनाना होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे लेते हैं। The temperature, the temperature on Monday, तो मंडे को टेम्परेचर क्या था, मंडे को था minus five degree, minus five degree Celsius, और ट्यूसडे को ड्रॉप्ड कर गया, कितना, dropped, drop two degree Celsius on Tuesday, मतलब मंगलवार को दो डिग्री सेल्सियस और नीचे चला गया। तो जो नीचे चला गया वो माइनस में ही आएगा, तो ऑलरेडी इतना टेम्परेचर है और दो डिग्री और नीचे चला गया, तो फिर कितना हो गया, equal to five and two. तो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाता है, लेकिन साइन माइनस का ही रहेगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे minus seven degree Celsius Tuesday का ये हो गया। उसके बाद बुधवार को टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो रोज तो कितना था, पहले इतना था माइनस सेवन डिग्री सेल्सियस, अब जो है फोर डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, मतलब प्लस हो गया, प्लस फोर डिग्री सेल्सियस कितना हो जाएगा, ये सेवन में से फोर माइनस हो जाएगा और माइनस ही आएगा, इसका कैलकुलेट करेंगे माइनस सेवन में से फोर माइनस हो जाएगा, लेकिन साइन माइनस आएगा क्योंकि ये जो नंबर बड़ा रहता है और उसका जो साइन होता है वही साइन आता है। तो सेवन बड़ा है तो यहाँ पे आ गया माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस। तो बुधवार का टेम्परेचर ये हो गया, ये आंसर हो जाएगा और ये, ये आंसर हो जाएगा, ये ट्यूसडे का और ये वेडनेसडे का। कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है a plane is flying at the height of five thousand metre. एक प्लेन है, एक जहाज है जो पाँच हज़ार मीटर ऊंचा उड़ रहा है। कहाँ से? Above the sea level. Sea level समुद्र तल से, ये समुद्र है और इसके लेवल पे जो वाटर होता है उसको सी लेवल बोलते हैं। यहाँ से, यहाँ जीरो दिया हुआ है, ये पिक्चर दिया हुआ है, यहाँ से लेके जितना दूर ये प्लेन है उतना उसका दूरी है five thousand metre at a particular point. और उसी टाइम पे उसी टाइम पे जो है उसके ठीक नीचे it is exactly above a submarine floating, और ठीक उसके नीचे जो है एक सबमरीन समुद्र के नीचे तैर रही है, फ्लोटिंग तैर रही है 1200 मीटर बिलो, 1200 मीटर नीचे तैर रही है द सी लेवल, समुद्र तल से यहाँ से इधर नीचे हो गया। What is the vertical distance between them, तो उन दोनों के बीच वर्टिकल डिस्टेंस यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिफरेंस गैप क्या है। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ पहले ऐड करेंगे, यहाँ पे ये है, यहाँ से यहाँ और फिर यहाँ से यहाँ, मतलब ऐड करना है प्लस एंड प्लस, इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो इसका आंसर हमको मिल जाएगा। यहाँ पे लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4, फ्लाइंग हाइट, उड़ने की ऊंचाई जो है उसको लेते हैं फाइव थाउजेंड, 5000 मीटर हो गया, और floating below equal to 1200 metre. Vertical distance between, vertical equal to ये ऐड हो जाएगा 5000 प्लस 1200। कई बार ऐसा लगता है कि वो सी लेवल से नीचे दिया हुआ है तो इसको माइनस करना पड़ेगा, लेकिन वैसा नहीं है, ये ऐड हो जाएगा। टोटल वहाँ से ऊंचाई मांग रहा है तो नीचे जितना हो गया और ऊपर जितना हो गया दोनों को ऐड कर देने से यहाँ पे 5000 और 1000 6000 हो गया, 6200 ये हो गया इतना मीटर, ये आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या कह रहा है, Mohan deposits rupees 2000 in his bank account and withdraws rupees 1642 from it. यहाँ पे बतला रहा है कि मोहन अपने बैंक अकाउंट में 2000 रुपया जमा करता है और एक हज़ार छः सौ बयालीस रुपया मतलब सोलह सौ बयालीस रुपया वो बाहर निकाल लेता है अगले दिन, the next day. If withdrawal of amount from the account is represented by a negative integer, then how will you represent the amount deposited. कहने का मतलब है कि जो अमाउंट निकाला गया है उसको नेगेटिव इंटीजर से वो प्रदर्शित कर रहा है, तो फिर जो जमा किया गया है उसको किस प्रकार से प्रदर्शित करेगा, उसको कैसे दिखाएगा। तो सिंपल सी बात है कि इसको अगर नेगेटिव रिप्रेजेंट कर रहा है तो इसको पॉजिटिव रिप्रेजेंट करेगा, इतना ही है। और इसमें यहाँ पे फिर निकालने के लिए कहा गया है find the balance in Mohan's account after the withdrawal. इसका मतलब है कि ये इस पैसा को निकाल लेता है तो फिर उसके अकाउंट में कितना पैसा बचता है। तो यहाँ पे हम लोग पेपर लेके बनाते हैं। यहाँ पे लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पे लिखते हैं डिपॉजिटेड अमाउंट, ये हो जाएगा डिपॉजिटेड अमाउंट, अमाउंट यहाँ टी होगा, deposited amount represent as a positive integer, तो उसको पॉजिटिव इंटीजर में शो करेगा, एक आंसर ये हो जाएगा। उसके बाद वो जो पैसा डालता है, कितना पैसा डालता है, डिपॉजिटेड अमाउंट, अमाउंट वो डिपॉजिट करता है टू, टू थाउजेंड, रुपीज़ टू थाउजेंड, दो हज़ार रुपये जमा करता है और विड्रॉल करता है रुपीज़ सिक्सटीन फोर्टी टू, ये अमाउंट वो निकाल लेता है। तो फिर बचा क्या, बैलेंस जो बच गया वो बैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग इसको माइनस कर देंगे टू थाउजेंड से, दो हज़ार में से इसको माइनस कर देंगे सिक्सटीन फोर्टी टू, इसको, इसको माइनस करने पे आ जाएगा रुपीज़ थ्री हंड्रेड फिफ्टी एट और ये हो जाएगा इसका आंसर। यहाँ पे आंसर लिख देते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया है। इस वीडियो में हम लोग इतना ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और अगले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। अगर हमारा यह वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इसी तरह का और भी कई सारे वीडियो आते रहेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।